हाँ जी, good evening Kishan, Nitin, good evening सभी को, गुड इवनिंग शुभांशु। क्लास रखना है ना, ऐसा तो नहीं है कि क्लास कैंसिल करना। मेरे ख्याल से बच्चे सभी लोग आ जाएंगे, मुझे नहीं लगता। अ, सभी लोग फ्री भी हो गए। Okay, good evening Vinay, Vaijanti good evening, happy independence day सभी को। चलो जी, निशिता गुड इवनिंग। मतलब सभी बच्चे हैं यार, मुझे ऐसा लगा था कि कहीं क्लास कैंसिल ना करना पड़े। यस, तो हाँ जी, क्लास रहेगी, क्लास रहेगी, हंड्रेड परसेंट क्लास रहेगी। तो मानसी है, रोहन है, मानसी, रोहन, हाँ जी सभी लोग आ चुके। ईशा गुड इवनिंग। चलो क्लास स्टार्ट करें। हाँ सर, क्या पढ़ रहे थे हम लोग? हाँ, मैंने आपने जो मुझे सेंड किया है एक्चुअली मैं आज देख नहीं पाया था, अभी मैं देखकर आपको रिप्लाई करूंगा कि लैंग्वेज क्या होना चाहिए। एक क्वेश्चन था आर ए डी आर वाला, जिसमें हमको डिस्कशन करना था कि यार जिसका सर्टेनिटी इक्विवेलेंट कम है उसका, उसमें रिस्क ज्यादा है, और रिस्क ज्यादा है तो आर ए डी आर ज्यादा लेना चाहिए। उसका लैंग्वेज क्या है, हम सेंसिटिविटी एनालिसिस पे बात कर ले पहले, फिर मैं सारी बात करूंगा। सेंसिटिविटी एनालिसिस पर हम कोई एग्जाम्पल कर रहे थे और उस एग्जाम्पल में हमने एनपीवी निकाला था, और मैं आपसे बोल रहा हूं कि यार हमको क्या करना था, बुरा से बुरा सोचना था, यही बात थी। यस, और सर वो एग्जाम्पल कहाँ, एग्जाम्पल मिल जाए तो मजा आए। ये एग्जाम्पल था, शायद यही एग्जाम्पल था, मैंने वापस नोट डाउन कर दिया था इसको। और एग्जाम्पल में शायद कुछ चेंज तो नहीं है। Tanishq good evening. Cost of project है एक लाख बीस हजार, सी एफ ए टी है फोर्टी फाइव थाउजेंड, लाइफ दिया था पांच साल, कॉस्ट ऑफ कैपिटल था दस साल, और मैंने कहा था एनपीवी निकालना है और आपने एनपीवी निकाल लिया था। यहां तक भर काम हुआ था हमारा। हाँ जी, मैं आपको पक्का रिप्लाई करूंगा जो आपने लिखा, एक बार मैं उसे रीड करूंगा आज ही नौ बजे के बाद, और फिर आपको रिप्लाई करूंगा कि क्या लिखा होना चाहिए। ठीक है सर, मेरे ख्याल से मुझे सही दिख रहा है, पर वो सर्टिनिटी इक्विवेलेंट के मैटर पे मैं और आर ए डी आर के रिलेशन के विषय में मैं एक बार रीड करके आपको बताऊंगा कि क्या सही है कि गलत। टॉपिक पे आ जाते हैं।
एनपीवी, एनपीवी निकाल लिया था। अब क्या करना था, अब हम लोगों को सेंसिटिविटी एनालिसिस करना है। ठीक है सर, स्टार्ट करें। यस, तो अब हम कर रहे हैं सेंसिटिविटी एनालिसिस। अब दो अप्रोच है यार, मेरी बात समझो, आज लग जाए तो लग जाए टाइम, इस वजह से बोल रहा हूं क्योंकि क्वेश्चंस है CA FINAL में बड़े सारे क्वेश्चंस हैं। ठीक है सर, तो स्टार्ट करें। यस, स्टार लगाकर लिखोगे सेंसिटिविटी एनालिसिस। सर किस में करना सबसे पहले? सबसे पहले इन कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट पहला काम कर रहा है, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, और कितने परसेंट का एडवर्स देना है, 20%। अच्छा सर, ये नोट्स आपके काम आने वाले हैं। कुछ बच्चे मेरी बात समझ, समझना, किसी का नवंबर 25 अटेम्प्ट है तो यार ये नोट्स आपके बहुत काम आएंगे, प्लीज अच्छे से नोट्स तैयार कर देना। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में मुझे निकालना है सेंसिटिविटी एनालिसिस। क्या सोचेंगे अभी कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट कितने का है? सर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट अभी है 1,20,000 का। अगर बुरा से बुरा होता है, अगर 1,20,000 से ऊपर हो जाता है, बढ़ जाता है, तो एनपीवी में क्या फर्क पड़ेगा? बेसिकली हम यही निकालने की कोशिश कर रहे हैं। सर हम क्या निकालने की कोशिश कर रहे हैं, प्लीज थोड़ा हिंदी में लिखवा दोगे कि हाँ? हाँ जी, हिंदी में मैं थोड़ा सा लिखवा देता हूं। अगर हिंदी कैसी है आप लोगों की? मुझे नहीं लगता कि अच्छी होगी। अगर प्रोजेक्ट कॉस्ट 20% से इंक्रीज होता है तो एनपीवी पर क्या इफेक्ट होगा। बेसिकली यही काम करने वाला, ठीक है। हाँ जी, अगर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट 20% से बढ़ता है, बुरा सोचना है, तो एनपीवी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो सर हम क्या कर रहे हैं, सर हम एनपीवी निकाल रहे हैं। एनपीवी फॉर्मूला वॉर्मूला हम नहीं लिख रहे हैं, हम सीधा एनपीवी निकाल रहे हैं। बताओ कितना है सर, 45,000, ये तो 45,000 ही रहेगा, यस। तो सर इसको हम जिसका निकालना, मेरी बात समझना यार, उतना आसान नहीं है जितना आप समझ रहे हो। क्या निकालना है हमें, हमें ये देखना है कि कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को 20% से बढ़ा देते हैं। मतलब सर हम ऐसा कर देते हैं, हम निकाले एनपीवी और एनपीवी 45,000, ठीक है, इंटू 3.791, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, माइनस कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट कितना लेना है सर, हमको अब कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट लेना है, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट 1,20,000 प्लस कितने परसेंट से बढ़ाना है, 20% से बढ़ाना है। एक लाख बीस हजार प्लस ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, एक लाख बीस हजार प्लस ट्वेंटी परसेंट, सर 1,44,000। तो बताइए एनपीवी क्या है, 45,000 into 3.791 minus one lakh forty five four thousand. तो सर एनपीवी आ गया रुपीस 26595, 26595। हाँ जी ईशा सही है, एक बार ना कंफर्म कर लिया करो निशिता सही है, क्योंकि मुझे अपने कैलकुलेशन पर ज्यादा विश्वास नहीं है, मैं आप पर विश्वास करके काम कर रहा हूँ सर। मेरे सामने बच्चे भी नहीं है अभी, तो और कोई ऑप्शन नहीं है, आप ही सब कुछ हो। ठीक है जी विनय, तो बताओ यार एनपीवी पहले कितना था, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट बढ़ा 20% से, तो सर एनपीवी पहले था 50595, बिल्कुल सही। अब कितना एनपीवी हो गया 26595, तो क्या चेंज इन एनपीवी निकल जाएगा? Yes, percentage change in NPV, आप परसेंटेज लिख लेना, चेंज इन एनपीवी कैसे निकालेंगे, 50595 माइनस अब कितना हो गया 26595 डिवाइडेड बाय, डिवाइड किससे करोगे भाई, 50595 की 50550, ये वाला आंसर कितना आ रहा है हे भगवान, ये तो सही है ना यार। Forty five thousand into three point seven nine one minus forty five thousand into three point seven nine one minus one lakh twenty thousand, five zero five nine five सही तो है यार, ये ठीक है ना। टू सिक्स फाइव नाइन फाइव, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है सर, चेक कर लेते। फोर्टी फाइव थाउजेंड, हाँ ठीक ही आएगा यार, ठीक है। बेस क्या लोगे? बेस फाइव जीरो फाइव नाइन फाइव, हाँ सर पुराना वाला पहले जितना था फाइव जीरो फाइव नाइन फाइव इंटू क्या करोगे हंड्रेड, परसेंटेज बताएगा कोई कितना आ रहा, forty seven point four four percent Amit का आंसर है forty seven point four four percent. एक समय पर एक ही फैक्टर चेंज करना है और इस बार मैंने बढ़ाया और किसको बढ़ा दिया सर, आपने कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को बढ़ा दिया forty seven point four four percent से। ठीक है, ठीक है सर, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट हो गया हमारा। आगे चल रहा हूं मैं, मैं इस बार ना आपका साथ बस आप रिप्लाई करते रहना, मैं देखूं ना देखूं, मुझे जरूरत पड़ेगी आपके आंसर की तो मैं उठा लिया करूंगा। ठीक है सर। अब पहला फैक्टर तो आपने चेंज कर लिया सर, दूसरा फैक्टर सीएफएटी। सीएफएटी के विषय में क्या सोचेंगे सर? सीएफएटी के विषय में सोचेंगे अगर कैश फ्लो कम हो गया तो कितने परसेंट से, ट्वेंटी परसेंट से। मैं लाइफ पर आ रहा हूं, सबसे बाद में मैं लाइफ पर ही आऊंगा। ठीक है जी, जी सर, ठीक है सर। तो अब कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट तो हो गया, अब किसका एनुअल सीएफएटी, तो लिखते हैं एनुअल सीएफएटी कितने परसेंट कम करना है सर? बुरा सोचना है, एडवर्स इफेक्ट मतलब ट्वेंटी परसेंट कम करना पड़ेगा। यस, हाँ बिल्कुल सही, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट ट्वेंटी परसेंट से बढ़ेगा तो एनपीवी गिरेगा। ठीक है। अच्छा एक बात मैं आपसे बोल रहा हूं, सुनो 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 बच्चों सुनो, अगर मैं कहूं, सुनो काम आएगा भाई, काम आएगा आपके साथ। चलो शॉर्टकट बताने वाला था, रुक कर बताता हूं पहले, पहले पहले कॉन्सेप्ट पूरे हो जाए, फिर शॉर्टकट, फिर कैलकुलेटर ट्रिक्स देखेंगे कि क्या होता है। चलो एनुअल सीएफएटी के विषय में बात करता हूं। ट्वेंटी परसेंट से डाउन हो जाए तो क्या होगा?
तो सर एक बार सीएफएटी देख ले। यस सर, सीएफएटी अभी कितना है सर? 45,000। 20% से डाउन होगा मतलब कम से कम हमको 80% मिलेगा, हमारा ये मानना है। अगर 20% से डाउन हो जाए तो, तो 45,000 इंटू 80% तो ये आ गया 36,000। बिल्कुल सही है आपका 36,000 आंसर सही है। अब क्या कर रहे हैं, वापस हम एनपीवी निकाल रहे हैं। एनपीवी हर साल आएगा 36,000, कितने साल तक? 5 साल तक। 3.791 माइनस कितना करोगे सर? वन लाख, वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड की वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। हाँ जी ईशा, वन, आंसर आ गया बच्चों का। अब जब आंसर आ ही गया है तो फिर पूछ रही है, मेरे ख्याल से यही लिया होगा, सब बच्चे समझदार हो गए। हाँ जी बस सभी का सही है, मैं तो मजाक कर रहा था यार। तो 36,000 इंटू 3.791 माइनस वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, एनपीवी आ गया 16476। चेंज इन एनपीवी भी निकल गया ईशा। चेंज इन एनपीवी पहले कितना था सर? पहले था 50595, 50595, अब कितना हो गया? 16476। डिवाइड किससे करेंगे सर? डिवाइड करेंगे 50595 इंटू 100 परसेंटेज बोलिए जल्दी से। 67.44% निशांत का आंसर है और मुझे विश्वास है कि यही होगा और मेरे ख्याल से सभी का आंसर यही होगा। हाँ, 67.44%। वैजंती, शुभांशु, निशिता, चंद्रकांत, देवेंद्र, सभी का आंसर ये है। सब बच्चे बहुत अच्छे बेटे, मैं बता रहा हूं सेंसिटिविटी अब भी आगे चलो ना, आज ही की क्लास में मजा आएगा। ठीक है सर। सर तीसरा काम करें कि अभी तक सुनो, अभी तक दो फैक्टर पे बात हो रही है। हाँ सर, पहला फैक्टर कौन सा लेंगे? पहले फैक्टर का आंसर क्या आया था सर? पहले फैक्टर का आंसर आया था 47.44%। मतलब सर इसमें 20% का चेंज करते तो एनपीवी गिरता है 47% से, 47। ठीक है सर। और सर इसमें हमने 20% से चेंज किया तो एनपीवी गिरा, पर जबरदस्त गिरा। कितने से गिरा सर? 67.44% से।
तो दोनों में से क्रिटिकल फैक्टर कौन सा है? क्रिटिकल फैक्टर कौन सा है? अगर मैं कहता हूं अभी दोनों की बात करूं, दोनों में से ज्यादा डेंजर कौन सा है? जो थोड़ा सा हिलता है तो एनपीवी बर्बाद कर देता, बहुत ज्यादा डाउन हो जाता। दोनों में से, दोनों में से क्रिटिकल फैक्टर कौन सा है? सीएफएटी ज्यादा क्रिटिकल है या फिर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट ज्यादा क्रिटिकल है? सीएफएटी, कैश इनफ्लो, यस। हाँ तो भाई साहब मैनेजमेंट, हाँ जी सभी का आंसर सही है। तो मैनेजमेंट आप एक काम करो, सबसे पहले कैश इनफ्लो के विषय में पता लगाओ। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट की मुझे उतनी चिंता नहीं है, सीएफएटी ज्यादा सेंसिटिव है। ठीक है सर, तो अभी तो मैंने दो के विषय में बात नहीं किया ना यार। हाँ तो अभी तो दो ही हुआ। अब क्या बचा है सर? अब बचा है हमारा लाइफ। लाइफ कितने साल है? पांच साल। भगवान ना करे मेरा प्रोजेक्ट पांच साल ना चले, कम चले। पांच का ट्वेंटी परसेंट कम करो कितना होता है? पांच का ट्वेंटी परसेंट कम, पांच माइनस ट्वेंटी परसेंट, चार साल चले। अच्छा अब मैं किस में कर रहा हूं? अब पॉइंट नंबर थ्री सेंसिटिविटी किस में निकाल रहा हूं? Life of project. Twenty percent down. Shivangi, Vinay और सभी का, देवेंद्र, सभी का सही है चार साल। इट मीन्स लाइफ। अभी मैं क्वेश्चन पूछूंगा लाइफ पर, इतना आसान नहीं है। तो सर लाइफ जो है वो पांच ईयर्स है। अगर ट्वेंटी परसेंट अगर हम कम कर दे तो लाइफ कितना? चार साल। तो क्या करें सर, एनपीवी निकाल लेते हैं। बोलो कितना? तब फोर्टी फाइव थाउजेंड। फैक्टर चार साल का लेना होगा, थ्री पॉइंट वन सेवन, तीन डिजिट में बोलोगे देवेंद्र वन सेवन जीरो आएगा तो फिर कोई इश्यू नहीं है। One divided by one point one zero, एक दो तीन चार, जी टी three point one seven zero सही है, minus one lakh twenty thousand, forty five thousand into three point one seven zero minus one lakh twenty thousand. तो सर एनपीवी आ गया two two six five zero, two two six five zero. Nishant का आंसर आया fifty five point two three percentage. ठीक है, देख लेते हैं।
अमित का भी लगभग आंसर आ चुका है, सभी का आंसर आ गया। चेंज इन एनपीवी निकालूं क्या? Yes sir, change in NPV, पहले एनपीवी कितना था? 50595 minus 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 22650, ठीक है सर, डिवाइडेड बाय 50595 इंटू 100, 50, ओहो, 46.46%। देवेंद्र एक बार चेक करोगे कैलकुलेशन, क्योंकि बाकी सारे बच्चों का आंसर आ रहा है 55.23% और मेजोरिटी का आंसर लिखा मुझे, मेरा दिल नहीं कर रहा है कैलकुलेटर चलाने का, जब मेरे सामने इतने अच्छे बच्चे हैं तो मैं कैलकुलेटर क्यों चलाऊं। 55.2423 चल जाएगा, ठीक है, thank you, thank you so much. ठीक है, तो कहाँ का काम हो चुका है अभी तक? हमारा काम हो चुका है cost of project, CFAT, life. अब क्या बचा? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। हम लोगों से पैसा, हम सोच रहे हैं कि हम लोगों से पैसा उठाएँगे और हमें कितने परसेंट के हिसाब से मिल जाएगा? 10% के हिसाब से। पर 10% के हिसाब से आपको, 10% के हिसाब से आपको पैसा नहीं मिल पाया। बुरा हुआ, बुरा क्या हो सकता है? 10% के हिसाब से पैसा नहीं मिल पाया, 20% बढ़ाना है तो 10% में 20% बढ़ाइए कितना होता है? 10% में 20% बढ़ाना कितना आता है बताओ। वैजयंती का आंसर आ रहा है 12%। हाँ ज्यादा तो है निशिता, शुभ, ईशा सब सही बोल रहे हो। सवाल है कितना परसेंट? 10% में हमको 20% बढ़ाना है। सभी बच्चों का एक ही आंसर आ रहा है 12%। हाँ 12%। पर कुछ बच्चे जो है, सुनो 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 बच्चे, जब मैं फेस टू फेस ले रहा था, हाँ मैं समझ गया ईशा 12% की बात हो रही है। कुछ बच्चे का ये कहना था सर अगर हम, अगर हम 10% में बढ़ाने वाले हैं 20%, 10% में 20% बढ़ाएँगे तो सर टोटल मिलाकर बढ़ाने से 30% आ जाएगा। किसी के मन में ऐसा तो नहीं आ रहा है? नहीं आ रहा है सर, इतनी हम इतने बेवकूफ थोड़ी ना हैं। गुड।
चलो जी, हाँ उन्होंने थर्टी कर दिया होगा, कर दिया है, इसलिए तो मैं बोल रहा हूँ। उन्होंने ten percent plus twenty percent thirty percent से डिस्काउंटिंग कर दिया। इन्फ्लेशन याद आ रहा है, हाँ जी इन्फ्लेशन, बहुत सारी चीजें मिक्स होगी, उसी को तो हमको अलग-अलग करना है। अच्छा अंश का ये कहना सर ऐसा नहीं कर सकते क्या? नहीं ऐसा मैं सोच रहा हूं सर one point one zero into one point two zero minus one, rational thinking, ठीक है कल तो मैं बदला लूंगा आपसे। चलो जी यहां तक हो गया। तो अब बात करते हैं point number four, cost of capital है तो कितना टेन परसेंट। अगर बुरा होगा तो क्या होगा सर? बुरा होगा तो ट्वेंटी परसेंट से बढ़ा देंगे, मतलब हमको डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना पड़ेगा, ट्वेल्व परसेंट लेना होगा। तो चलिए सर एनपीवी निकाल लेते हैं फिर। एनपीवी बच्चों का निकल भी गए हैं, बहुत फास्ट कैलकुलेशन है। Forty five thousand into factor कितना, three point six zero five, three point six zero five minus sir one lakh twenty thousand. Change भी निकल गया बच्चों से, वाह क्या फास्ट कैलकुलेशन। Forty five thousand into three point six zero five minus one lakh twenty thousand, तो सर ये आ गया four two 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 five. Change in NPV देख ले सर, एनपीवी है five zero five nine five minus four two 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 five divided by five zero five nine five into hundred, percentage sixteen point five six percent. Devendra का, देवेंद्र सही है आंसर? यस सर, sixteen point five six percentage. Sixteen point five four चल जाएगा निशिता शिवांगी।
ठीक है, अब सवाल है मोस्ट सेंसिटिव फैक्टर कौन सा, मोस्ट क्रिटिकल फैक्टर कौन सा, ये ढूंढना हमको, मोस्ट क्रिटिकल फैक्टर या मोस्ट सेंसिटिव फैक्टर। अगर देखो एक और निकाला था हमने शायद सर, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, और कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट का हमने कितना निकाला था, 47.44%। ठीक, इन चारों में क्रिटिकल फैक्टर कौन सा है, इन चारों में ऐसा कौन सा फैक्टर है जिसको छूने से एनपीवी बुरे से गिरने वाला है, जिसको थोड़ा सा 20% के चेंज करने से एनपीवी बहुत जबरदस्त डाउन होने वाला है, ऐसा कौन सा क्रिटिकल फैक्टर दिखाई दे रहा है? सर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट सर सीएफएटी, हाँ CFAT most critical factor, most sensitive factor. क्यों? क्योंकि सर अगर, अगर सीएफएटी में आप 20% का चेंज करोगे तो एनपीवी बहुत जबरदस्त डाउन होने वाला है। यस, तो काम क्या आएगा, तो यहां अगर लिखा जाए मोस्ट क्रिटिकल फैक्टर सीएफएटी, ठीक, ठीक है सर, हो गया, हो गया, हो गया। कॉन्सेप्ट खत्म नहीं हुए अभी, ये क्वेश्चन भी खत्म नहीं हुआ अभी, तो मुझे बहुत कुछ करवाना है इसमें। जब भी 1.12, अ, रोहन, हर जगह हम फैक्टर इंटू फैक्टर नहीं कर सकते, यहाँ फैक्टर इंटू फैक्टर नहीं आएगा, अगर ऐसा होता है तो उसका इफेक्ट कुछ और आएगा, उसका आंसर कुछ और आएगा, लेकिन हमको यहाँ फैक्ट 10% को बारह बीस परसेंट से इस तरह से नहीं बढ़ाना है, सिर्फ सेंसिटिविटी में 10% को अगर बोलेगा 20% से बढ़ाना तो आपको 12% कर देना, दैट्स इट।
ठीक है, फैक्टर इंटू फैक्टर कब करना है कब नहीं करना है ये मैं आपको बताऊंगा कि क्या लॉजिक है इसके पीछे, फैक्टर इंटू फैक्टर करना है कि नहीं करना है। अभी मुद्दे की बात यहां पे सुनो, अब मुझे आपका साथ चाहिए। अब पहला क्वेश्चन, सर एग्जाम में क्या आना है, तैयार हो जाओ, तैयार हो जाओ, तैयार हो जाओ, कुछ पूछने जा रहा हूं। हाँ मैं आपको अलग से रिप्लाई करूंगा, मुझे कॉल करना, आप आपसे बात करना। चलो चलो, हाँ अब मुझे आपका साथ चाहिए सर, साथ। मैं आपसे बोल रहा हूं एग्जाम में क्या आएगा सर, एग्जाम की बात करो, क्योंकि क्वेश्चन तो बड़ा है और क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, क्वेश्चन बड़ा है। अभी तक क्या कर रहे थे, अभी तक हम आरएडीआर किया तो आरएडीआर में कुछ था क्या? सच्चाई है कि आरएडीआर में कुछ नहीं था। और क्या किया, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना सीखा है हमारे कोर्स में, इसलिए हमने कर लिया। लेकिन मजे की बात है कि यहां से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज्यादा है। तो अगर मैं कहूं सेंसिटिविटी एनालिसिस इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसमें मैं आपको टाइम लगाऊंगा, इसमें सोचना भी पड़ेगा आपको। तो सर सबसे पहली बात बताइए कि क्वेश्चन कैसे आएगा। क्वेश्चन ऐसे ही आएगा, आपको एनपीवी भी पूछेगा और आपसे क्या बोलेगा, बस सुनना ध्यान से, आपसे बोलेगा कैलकुलेट, लिखना नहीं है बस सुनना है अभी, सेंसिटिविटी इन ऐसा बताएगा, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में निकालना है, दूसरा लाइफ में निकालना है, तीसरा आपको सीएफएटी में निकालना। जरूरी नहीं है कि हर फैक्टर का पूछे, तीन चार ही फैक्टर पूछेगा, तीन चार वेरिएबल में कहेगा कि सेंसिटिविटी निकाली, ठीक है सर। बट आपको ये नहीं बताएगा कि कितने परसेंटेज से चेंज करना है। अगर नहीं बताता है, आए हुए क्वेश्चन, तो आपको मन से लेना पड़ेगा, एज्यूम करना पड़ेगा, आपको खुद को एज्यूम करना पड़ेगा कि कितने परसेंटेज से चेंज करना है, और वो भी चेंज कितने परसेंट से करना, अनफेवरेबल डायरेक्शन में चेंज करना है। सर आपने कितना परसेंटेज लिया था? मैंने मन से लिया था ट्वेंटी परसेंट, आपको भी तो यहां मन से लेना पड़ेगा। अब मुझे बस इतना बता दो, अगर मान लो सेम क्वेश्चन आपके सामने आता और यही क्वेश्चन होता और कहता कैलकुलेट करना है, सेंसिटिविटी एनालिसिस करना है आपको in cost of project, CFAT और लाइफ, कितना परसेंटेज अनफेवर एडवर्स इफेक्ट देते, कितना परसेंटेज? ट्वेंटी परसेंट तो मैंने लिखवाया था, आप कितना देते? आंसर चाहिए मुझे, मैं जो पूछ रहा हूं काश आपके समझ में आ रहा है। वो जो परसेंटेज मैंने ट्वेंटी परसेंट लिख दिया था ना, वो ट्वेंटी परसेंट लिखकर नहीं आया एग्जाम में। तनिष्क का आंसर है टेन परसेंट। अगर मैं नहीं होता तो कुछ ना कुछ तो एज्यूम करना होता। टेन परसेंट, टेन परसेंट बिल्कुल सही, मैं भी होता तो मैं टेन परसेंट ही करता।
लेकिन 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 समझो भाई समझो, हाँ जी प्रॉब्लम क्या है? अब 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 मुझे साथ चाहिए, साथ। सर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट का क्या करते? सर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को क्या करते? टेन परसेंट से बढ़ा देते, ठीक है। सर सीएफआईटी को क्या करते? टेन परसेंट से कम कर देते। लाइफ का क्या करते? लाइफ का, लाइफ का अगर टेन परसेंट लेना तो सब में टेन परसेंट लेना पड़ेगा ना। लाइफ का क्या करते सर? लाइफ को भी हम टेन परसेंट, हम क्या करते? फाइव माइनस टेन परसेंट, तो साढ़े चार साल, फोर पॉइंट फाइव ईयर्स। और फोर पॉइंट फाइव ईयर्स का कैसे करते भाई एनपीवी? फोर पॉइंट फाइव ईयर्स को एनपीवी का कैसे करते फिर कैलकुलेशन? इसका कर लेते आप, इसका भी कर लेते, यहां तो फंस जाते ना। हाँ फोर पॉइंट फाइव हो जाती और फिर मैं बोलता चलो एनपीवी निकालो, अगर है, है दम तो एनपीवी निकाल कर बताओ। यहां फंस जाते आप, यहां फंसते लाइफ में, लाइफ में फंस जाते तो सर आप कितना परसेंटेज लेते हैं? मैं जुगाड़ लेकर लेता fifteen point six seven percent. Good Ashish. तो मैं क्या करता, मैं कहता यार पांच साल है, सुनो मैंने कैसे लिया था ट्वेंटी परसेंट, मैं आपको बता रहा हूं मैंने ट्वेंटी परसेंट लेकर मैं क्यों फंसा नहीं, उसकी वजह क्या है सर? क्योंकि मैंने जुगाड़ लगाया, और जुगाड़ कैसे लगाया, फाइव माइनस, चलो यार इसको कम करके देखते हैं, तो फाइव को मैंने कहा चलो ये पांच साल है ना, तो चलो एक साल कम होना चाहिए, चार साल, और डिवाइडेड बाय बेस क्या ले लिया फाइव। पहले मैंने लाइफ को, लाइफ से एक परसेंटेज निकाल करने की कोशिश किया, मतलब five minus four divided by five, मैंने कहा यार बीस परसेंट से कम हो जाएगा। अगर मैं बीस परसेंट से चेंज करता हूं तो मैं जानता हूं मैं लाइफ में नहीं फंसूंगा, यहां नहीं फंसूंगा, और यहां तो काम हो ही जाएगा। सर एक्चुअल में हम पूरी तरह से समझ नहीं पाए कि आप कहना क्या चाहते हैं। एक काम करते हैं ना, क्वेश्चन पे आते और बात करेंगे तो बात समझ में आएगी। ऐसा कोई क्वेश्चन लाओ ना सर, तो क्वेश्चन लाए, क्वेश्चन सामने होगा तो हम भी जुगाड़ लगा, यहां तो आपने दे दिया था इसलिए काम हो गया। अच्छा बच्चे का कहना सर समझ गए सर, पर फिर भी हाँ जी समझ गए, वाह वाह कितने समझदार बच्चे हैं, मैं तो आपको हल्के में ले रहा था। ठीक है, थैंक यू। और जिनको समझ में नहीं आया आप चिंता मत करो, मैं अब क्वेश्चन के साथ बात करूंगा।
ठीक। देवेंद्र का कहना है सर ऐसा आईसीएआई ने दे दिया, तो आईसीएआई ने अगर ऐसा दे दिया तो ऐसे में तो सभी बच्चों का आंसर अलग-अलग आएगा, फिर आईसीएआई कैसे मैनेज करेगा? मैंने कहा अगर बुरा से बुरा हुआ तो, बुरा से बुरा हुआ तो जनरली एग्जाम में आपको परसेंटेज दे दिया रहता है, तो आपको चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है। अगर हुआ तो वो कैसे करना, वो एग्जाम का क्वेश्चन मेरे साथ है, तो एग्जाम में आईसीएआई ने क्या किया, हमें कैसे करना, आईसीएआई जनरली कैसे करता, ये सब कुछ मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। क्वेश्चन रहेगा तब मजा आएगा, ठीक है। सुनो अब मेरी बात, ये जो आपने निकाला सेंसिटिविटी, ये एक अप्रोच था, अप्रोच नंबर वन। अच्छा सर, इसकी और एक अप्रोच, इट मींस इन्हीं वेरिएबल्स में, इन्हीं वेरिएबल्स में मैं दूसरी अप्रोच से काम कर रहा हूं, जिस अप्रोच को बोला जाता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी अप्रोच। और इससे पहले जो काम किया था आपने सेंसिटिविटी एनालिसिस किया था, इस ये जो अप्रोच किया था दिस इज अप्रोच नंबर वन, जिसका बहुत सारा नाम है आईसीएआई। जो बोलता है वो क्या बोलता है, सिनारियो, सिनारियो अभी पढ़ेंगे हम लोग। अभी मैं दूसरी अप्रोच से काम करने की, अ, काम करवा रहा हूं, मैं सारी चीजें, सारी चीजें अलग-अलग डिस्कस कर दूंगा कि सर इसका क्या नाम है, सेकंड अप्रोच का कोई नाम वाम नहीं है, पर हम नामकरण कर लेंगे, ठीक है सर। तो अब मैं कर रहा हूं सेकंड अप्रोच से काम। Approach number two, margin of safety. कभी नाम सुना margin of safety? Calculator trick Nishita मैं सिखा रहा हूं, बिल्कुल हर चीज सिखाऊंगा। मार्जिन ऑफ सेफ्टी कहीं नाम सुना है क्या? ब्रेक इवन, हाँ सर ब्रेक इवन हमने कहां सीखा है? इस एग्जाम्पल का भी कैलकुलेटर ट्रिक, अभी एग्जाम्पल खत्म नहीं हुआ, जब ये एग्जाम्पल जब खत्म होते तक आपकी सारी बातें समझ में जाएगी। सर हमने मार्जिन ऑफ सेफ्टी कॉस्ट में पढ़ा था, यस, ब्रेक इवन पॉइंट भी पढ़ा है सर, हाँ ठीक है।
अगर मैं कहूं टोटल मिलाकर दो अप्रोच है सेंसिटिविटी एनालिसिस की। पहली अप्रोच में आप, आप क्या करते हो, आप चेंज करते हो, 10% से चेंज करते हो। सर दूसरी अप्रोच क्या है? हाँ जी, लेवरेज में पढ़ा होगा, बहुत जगह पढ़ा होगा, मैं जानता हूँ सीए इंटर आपका अच्छे से क्लियर है, सीए इंटर क्लियर है, कोई इश्यू नहीं। अब मुझे आपके साथ की जरूरत है। हाँ सर बोलो, अब मैं कुछ बोलना चाह रहा हूं, आंसर चाहिए मुझे। मैं कहता हूं अभी कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, अब, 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 अब साथ चाहिए, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है सर 1,20,000, ठीक है, 1,20,000, खुश हूं, 1,20,000 लग जाए कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट में 1,20,000 में लगाने को तैयार हूं। अगर 1,20,000 भी लगता है तो भी मैं प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करने को तैयार हूं, क्योंकि एनपीवी पॉजिटिव है, एनपीवी पॉजिटिव है। अच्छा अब ध्यान से सर, भगवान ना करे अगर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट 1,30,000 लगेगा तो, तो मैंने कहा तो भी दिक्कत नहीं है भाई, एक लाख तीस हजार, वन लाख थर्टी थाउजेंड भी लगता है तो भी समस्या नहीं है, तो भी मेरा एनपीवी पॉजिटिव आएगा। इट मीन्स मैं ये कहना चाहता हूं, मेरा जो प्रोजेक्ट में पैसा लग रहा है अगर ये ज्यादा भी लगेगा, ज्यादा भी लग जाएगा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का तो अनुमान है, अगर इससे ज्यादा भी लगेगा तो मुझे कोई समस्या नहीं है क्योंकि मेरा एनपीवी पॉजिटिव ही आना है, तो दिक्कत ही नहीं है। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं कि चलो ठीक है एनपीवी जीरो तक चलेगा, एनपीवी नेगेटिव नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप बर्बाद हो जाओगे। तो मैं आपसे बोल रहा हूं कि चलो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को बढ़ गया, अगर बढ़ भी गया तो मैक्सिमम कितने रुपए तक हम सहन कर सकते, एक्सेप्ट कर सकते हैं। बढ़ जाए, बढ़ जाए तो समस्या नहीं है। एक लाख बीस हजार, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड अभी लग रहा है, ठीक है सर, एक लाख बीस हजार अभी लग रहा है। मैं आपसे बोल रहा हूं अगर ये प्रोजेक्ट बढ़ जाएगा, महंगा हो जाएगा तो हो जाए महंगा, मैक्सिमम हम कितने रुपए तक एक्सेप्ट कर सकते हैं सर? इतने रुपए तक एनपीवी जीरो आ जाए तो चलेगा, पर जी एनपीवी जीरो तक, पर नेगेटिव नहीं आना चाहिए। यस, तो जरा हिसाब किताब करें क्या? यस, अब हिसाब किताब कैसे कर रहा हूं मैं? मैं कह रहा हूं अभी मैं लिखवाऊंगा इसको अच्छे से। एनपीवी जीरो आ जाए तो भी चलेगा। सर आप करवाना क्या चाह रही है आखिरी में समझ में आएगा।
पीवीसीआई कितना है? 45,000 इंटू 3.791, ठीक है, और माइनस कितना? एक्स, एक्स ही तो मतलब सर जिस प्रोजेक्ट मुझे पता करना है कि मैं कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट के लिए मैक्सिमम कितना दे सकता हूं। सर आप दे सकते हो, एक्स का वैल्यू निकाल लोगे 170595, यही दे सकते हो ना। वैसे अभी क्या चल रहा है कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट? सर अभी चल रहा है 1,20,000, और अगर बढ़ भी जाएगा, इतना भी हो जाएगा तो मुझे तकलीफ नहीं, पर इससे ज्यादा हुआ तो खेल खत्म, फिर तो प्रोजेक्ट रिजेक्ट ही करना पड़ेगा। हाँ निशिता, 1,20,000 से अगर ज्यादा भी पैसा लगेगा तो लग जाए, तो एक्स्ट्रा कितने रुपए तक मैं एक्सेप्ट कर सकता हूं, बढ़ जाए तो बढ़ जाए। सर 170595 माइनस 1,20,000, सर आप 50595 तक एक्सेप्ट कर सकते हो, कोई शॉर्टकट नहीं लगाएगा, शॉर्टकट मुझसे ज्यादा आप नहीं जानते, मुझे मालूम है कि कैसे शॉर्टकट कहां लगाना है। ठीक है सर, मतलब सर मैक्सिमम आप एक्सेप्ट कर सकते हो, बढ़ जाए कितना, कितना बढ़ेगा तो भी चलेगा, 50595। परसेंटेज में मुझको चाहिए, परसेंटेज में कितना परसेंटेज बढ़ जाए तो बढ़ जाए। हाँ जी, जो एनपी फर्स्ट केस पे अब आया था वही तो है। हाँ जी वही होगा, पर मैं अभी शॉर्टकट पे आ नहीं रहा। मेरा क्वेश्चन है कि एक 1,20,000 से ये बढ़ जाएगा 50595, मुझे परसेंटेज चाहिए कि कितना परसेंटेज मैं एक्सेप्ट करने को तैयार हूं। सर 50595 डिवाइडेड बाय 1,20,000 into 100, percentage आ गया 42.16। 42 से बढ़ जाएगा तो बढ़ जाएगा, कोई समस्या नहीं। सभी का आंसर आया 42%। ईशा, आशीष, विनय, सभी का आंसर है 42.16%। अभी मैंने कुछ लिखवाया नहीं था, अब मैं आपसे फिर से वापस सारी बातें कर रहा हूं। मैंने कहा यार एनपीवी अभी मेरा खूब आ रहा, पॉजिटिव है, कोई समस्या नहीं। और मैंने कहा यार अगर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट बढ़ जाएगा तो बोले बढ़ जाए, मैं, मैं एक्सेप्ट करने को तैयार हूं। बोले कितने परसेंट तक? बोले 42% भी बढ़ेगा ना भाई तो चल जाएगा, तो भी चलेगा। 42.16 की जगह मैंने 42 लिख दिया है ना समझाने के लिए। ठीक है सर, 42% तक भी बढ़ेगा ना तो भी कोई समस्या नहीं है। हमने कहा ठीक है। हमने कहा सीएफएटी।
बोले सीएफटी अभी फोर्टी फाइव थाउजेंड है, कोई समस्या नहीं है, एनपीवी पॉजिटिव है। मैंने कहा अगर बुरा हुआ तो? तो बोले बुरा हुआ तो हो जाए ना, अगर एनपीवी सॉरी सीएफएटी कम भी आएगा तो भी मैं कितने रुपए तक, कितने परसेंट तक एक्सेप्ट करने को तैयार हूं। बोले गिर जाए तो गिर जाए, लेकिन मैं इसको मन से लिख रहा हूं, मन से 25% तक कम भी होता है ना तो चलेगा, कोई समस्या नहीं। मन से लिखा है 25%। ऐसे इसका भी लिखा लाइफ का, बोले लाइफ का ऐसा है कितने साल है, 5 साल, अगर कितने, अगर कम भी चलेगी एनपीवी जीरो होगा, बस जीरो हो जाना चाहिए, पॉजिटिव ना भी हो तो चलेगा। मैंने कहा कितना परसेंटेज, तो बोले यार ये चल जाएगा मेरा 30% तक, 30% तक डाउन होगा तो भी चलेगा। इसकी भी बात किया तो ये कहना, इनका कहना है कि ये यार 35% कम भी होगा तो चलेगा। ठीक, जल्दी जल्दी लिखा है। अब, अब, अब मजे की बात है कि अब आप कितना संभाल पाते हो। प्रोजेक्ट बढ़ जाएगा तो चलेगा 42%, सीएफएटी 25% से डाउन होगा तो भी चल जाएगा, लाइफ 30% से डाउन होगा तो भी चलेगा, सीओसी 35% से बढ़ेगा तो भी चलेगा। इसके हिसाब से बताओ कि कौन सा क्रिटिकल फैक्टर है जिसमें ज्यादा चेंज मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, जिसमें थोड़ा भी चेंज हुआ तो एनपीवी गया नेगेटिव। तो समझ के बोलना, सोच समझ कर बोलना, सोच समझ के सीए की तरह जवाब देना, जल्दबाजी मत करना। ईशा कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, बहुत सारे बच्चों का दो चीजों पे टिकी हुई है बात। निशांत सब, मानसी, कुछ बच्चों का कहना है C F A T, C F A T, ज्यादातर बच्चों का कहना है सीएफएटी। रोहन का कहना कॉस्ट ऑफ कैपिटल। ठीक, ठीक है, ठीक है, सब लोगों का आंसर, अधिकतर बच्चों का आंसर। अमित का कहना है लाइफ। सुनो अब फिर से मेरा स्टेटमेंट सुनना, मैं क्या कहना चाहता हूं। सर क्या पूछा आपने, चलो कोई बात नहीं, मैं फिर से पूछ रहा हूं भाई तनिष्क, टेंशन मत लो। क्वेश्चन ये था, क्वेश्चन ये था, अब फिर से सुन लेना मेरा क्वेश्चन अच्छे से। अभी प्रोजेक्ट में कॉस्ट पैसा कितना लग रहा है, 1,20,000। तो मेरा दोस्त आया और वो मुझसे बोल रहा है कि सुनो ना, अगर सीएफएटी बढ़ जाएगा तो मैंने बढ़ जाए तो बढ़ जाए, टेंशन नहीं है, मेरा एनपीवी अभी पॉजिटिव है। तो बोले कितने परसेंट तक चेंज आप एक्सेप्ट कर सकते हो? मैंने कहा 42% तक भी बढ़ेगा ना तो भी प्रोजेक्ट मेरे अंदर है, मैं तो करूंगा प्रोजेक्ट। 42% तक मैं सहन करने की स्थिति में हूं।
और बोले सीएफएटी, मैंने कहा सीएफएटी गिर जाए तो समस्या नहीं है, पर सुनो ज्यादा नहीं, 25% तक तो ठीक है, पर उससे भी ज्यादा गिरा ना तो मैं बर्बाद हो जाऊँगा, फिर तो प्रोजेक्ट मना करना पड़ेगा भाई। अच्छा सर, मतलब इसमें, इसमें चेंज, ज्यादा चेंज एक्सेप्ट, एक्सेप्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं, पर इसमें थोड़ा सा 25% गिरा तो खेल खत्म, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए सर। इसमें, इसमें 30% तक चल जाएगा, और इसमें, इसमें तो 35 तक चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। कौन, कौन सा ऐसा फैक्टर है जिसमें अगर थोड़ा सा चेंज हुआ तो प्रोजेक्ट मुझे रिजेक्ट ही करना पड़ेगा? सवाल बस इतना सा था, और अधिकतर बच्चों का आंसर आया है सीएफएटी, और सही भी आंसर है। इसमें, इसके साथ आप ज्यादा छेड़छाड़ नहीं कर सकते, सीएफएटी के साथ आप ज्यादा छेड़छाड़ नहीं कर सकते, थोड़ा भी छेड़ोगे तो प्रोजेक्ट रिजेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, अब सही है, अब, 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 अब बात समझ में आ रही। तो सर ये निकला कैसे? मन से लिखा हूँ भैया, यही तो निकालना है सर। अच्छा सर, चलो तो हिम्मत दिखाएँ। हाँ सर, हाँ, क्योंकि ये सबसे क्रिटिकल था। हाँ, मैं वही पूछ रहा था कि कौन सा सबसे ज्यादा क्रिटिकल है, तो आंसर आया सीएफएटी। अच्छा, आंसर भी निकाल लिया बच्चों ने, तो थोड़ा सा वेट करो, मैं थोड़े आपके पीछे पीछे आ रहा हूं, मैं आपके पीछे पीछे आता हूं। ये मैंने मन से लिखा था भाई, ठीक है। तो स्टार्ट करें, मैं फिर से स्टार्ट कर रहा हूं सेकंड अप्रोच से, सेकंड अप्रोच से स्टार्ट कर रहा हूं, और प्लीज कॉपी में लिख लेना, ठीक। मैं अपने बच्चों से बोलता हूं कि यार व्हाट्सएप यूज मत किया करो, और बताओ आज उसी में मुझे पढ़ाना पड़ रहा है। ठीक है, तो सबसे पहला काम हम कर रहे हैं सेंसिटिविटी। वाओ, कॉपी भी चेक करने वाला हूं, कॉपी भी चेक करूँगा। चलो तो सबसे पहले आपके कमेंट्स पढ़ूँगा ना, तो यहाँ काम मेरा कोर्स रह जाएगा। सबसे पहला काम है, सबसे पहला काम।
Cost of project. आप लोगों के आंसर आ चुके हैं, मैं थोड़ा सा धीरे चल रहा हूं, ठीक है। वैजयंती का भी आंसर आ गया है twenty nine six, twenty nine point six six percent, ठीक है। चेक करेंगे अभी आगे। Let assume cost of project be X at which NPV should be 0. हाँ, ये अप्रोच 2 है, बिल्कुल सही। मार्जिन ऑफ सेफ्टी दूसरी अप्रोच से करवा रहा हूं। तो एनपीवी रखना है 0, पीवीसीआई या एनपीवी बाद में लिख लो ना सर, अब दिक्कत क्या है, कोई दिक्कत नहीं। 45,000 into 3.791 minus x is equal to 0। ठीक है सर। सर मतलब ये हुआ यार, अगर एक सिंपल सी बात बोलूं, मतलब ये हुआ कि सेकंड अप्रोच में जिसका भी सेंसिटिविटी निकालना है, हमें कुछ निकालना ही नहीं है, हमें एनपीवी निकालना है, और जिसके विषय में भी सेंसिटिविटी निकालना है उसको एक्स लेकर काम करेंगे। यस, उसको एक्स लेना है, और एनपीवी क्या रहना रखना है, 0। तो x is equal to 45,000 into 3.791। तो सर ये आ गया 170595। तो चेंज इन, चेंज इन का मतलब मैक्सिमम कितना चेंज किया जाता है, मैक्सिमम, उससे ज्यादा नहीं। Maximum change in cost of project ऐसा भी लिख सकते हो आप, या सीधा लिख लो ना sir sensitivity in cost of project. Yes, 170595 minus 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 one lakh twenty thousand divided by.
One lakh twenty thousand into hundred. हाँ, कितना सह सकते हैं, इन शॉर्ट क्या बात बोले, कितना सह सकते हो। 42.16% सभी का सही है, 42.16% ठीक, एक काम तो हो गया। ये मान के चलो कि ये टॉपिक आने वाला एग्जाम में, बस ये मानकर चलो, यही तो है, एक ये है, एक डिसीजन ट्री है, बस और क्या है हमारे CA FINAL CAPITAL BUDGETING से ज्यादा इजी तो मुझे कोई लगा ही नहीं। आगे चलें सर, यस। अच्छा, कुछ बच्चों का ये भी कहना था सर इसको हम ऐसे नहीं कर सकते कि इसका एक फॉर्मूला बना सकते हैं क्या? टाइम पास है, आप भी जानते हो, ये तो यहीं से उठाया है। पर कुछ बच्चे बोलते नहीं सर इसका तो फॉर्मूला हमको सीए इंटर में लिखवाया था सर ने। ठीक है भाई, फॉर्मूला कुछ नहीं है, ये यही है भाई, इसी में तो चेंज कर रहे हो, आपको ये दिख रहा है इक्वेशन, तो ये माइनस ये करोगे फाइनल आंसर वही आ रहा है, NPV divided by cost of project. पर भी फिर भी लिख लीजिए, कहीं काम आ गया तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है सर, काम आ गया तो देख लेंगे कहीं, नहीं तो मेन तो हमारा यही है। हो गया, चले आगे। यस सर, CFAT का काम करते हैं। Yes, sensitivity in CFAT, CFAT लिख लिया था ना। एमसीक्यूज में आ सकता है क्या? ये फॉर्मूला नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, ये फॉर्मूला होता ही नहीं है एक्चुअल में। पर ठीक है, किसी कई कई किताबों में या हो सकता है सीए इंटर की आपकी कॉपी में लिखा हो, इसलिए मैंने भी लिखवा दिया। Sir sensitivity multiple choice question में आ सकता है तो उसके लिए फॉर्मूले की जरूरत पड़ सकती है क्या? हाँ जी, पर पड़ सकती है। मैं आपको सारे शॉर्टकट समझाऊँगा, कैलकुलेटर ट्रिक समझाऊँगा, आप उसकी चिंता ना करें, ठीक।
दूसरा, एनुअल सीएफएटी। अब एनुअल सीएफएटी को क्या मानोगे आप? एक्स। कॉन्सेप्ट समझते हैं, फॉर्मूले हम कर लेंगे। जिसका निकालना होता है सेंसिटिविटी उसको ले लीजिए एक्स। और अलजेब्रा अच्छा नहीं लगता सर, नहीं करना पड़ेगा वो मेरे साथ, मेरा भी मैथ्स बिल्कुल खराब है ना, तो उसको ले लेते हैं एक्स और एनपीवी क्या होना चाहिए? जीरो। ठीक, let assume annual CFAT be X at which NPV should be zero. मैं आपको अपनी ना मार्कशीट बताऊंगा ना, तब आपको ऐसा लगेगा। ठीक है सर, तो अभी क्या करें sir, annual CFAT be X at which NPV should be zero. तो सर, तो सर, तो सर अब हमको निकालना एनपीवी, तो एक्स इनटू इक्वेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग, है ना। एनपीवी का फॉर्मूला, एनपीवी का फॉर्मूला आपको आना चाहिए, है ना। अगर आपका एनपीवी का फॉर्मूला, तो क्या बात कर रहे हैं, हमको एनपीवी नहीं आता। CFAT X into three point seven nine one, बिल्कुल सही, minus one lakh twenty thousand is equal to NPV zero. ठीक है सर। सर ये तो उधर चला जाएगा। यस भाई, आपको इसी में तो चेंज करना है यार। हाँ सर, हाँ सर, बात समझ में आती है। तो x की वैल्यू निकल जाएगी क्या? Yes, one lakh twenty thousand divided by three point seven nine one, one lakh twenty thousand divided by three point seven nine one, answer आ रहा थ्री वन सिक्स फाइव फोर। सही है निशिता? थ्री वन सिक्स फाइव फोर। तो अब क्या निकालेंगे? अब निकालेंगे सेंसिटिविटी इन।
किसमें निकालना है? सीएफएटी। सर सीएफएटी था एक्चुअल में 45,000 माइनस 31654 डिवाइडेड बाय 45,000 into 100, 29.66%. 29.66%. अगर ध्यान से देखो ना तो आप कुछ नहीं कर रहे हो, यहाँ कम हो रहा है और उसका इफेक्ट यहाँ आ रहा। बस आप थोड़ा सा अगर सोचोगे तो बात हो जाएगी, पर अभी मैं उस कॉन्सेप्ट पे, अभी मैं कॉन्सेप्ट पे चल रहा हूँ, पूरी तरह से कैलकुलेशन पे नहीं आ रहा हूँ। ठीक है सर। सर इसका भी कोई फॉर्मूला हो सकता है कि यस फॉर्मूला, और क्या है सर फॉर्मूला? फॉर्मूला है नहीं है, वो यहीं से बना, बनने वाला फॉर्मूला मैं आपको बता रहा हूं। उनका ये कहना है सेंसिटिविटी इन कैश फ्लो में निकालना है, तो रटने के लिए ठीक है, बाकी कॉन्सेप्चुअल मैं आपको यहाँ समझा दूंगा, ये समझा दूंगा। रटने के लिए तो ऐसा है कि ये देखो यहाँ ऊपर क्या आया था एनपीवी, सेंसिटिविटी किसमें निकालते थे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल नहीं कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है, गलती से लिखा था। सेंसिटिविटी किसमें निकाल रहे थे हम, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में, तो ऊपर एनपीवी नीचे कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट। अभी सेंसिटिविटी किसमें निकाल रहे हैं, सीएफएटी में, तो ऊपर एनपीवी और नीचे सीएफएटी नहीं, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सीएफएटी। मैं आपसे बोल रहा हूं अगर आपको ये लाइन दिख रही है ना तो आपका काम हो जाएगा। सर ये समझाओगे? हाँ समझाना है ना, इस बात को समझाना। एनपीवी, हालांकि मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कोई फॉर्मूला कुछ नहीं होता, वो यहीं से डिराइव होकर आ रहा है, यहां से होकर आ रहा है। ठीक है सर, तो बताओ एनपीवी, एनपीवी, एनपीवी कितना सर? एनपीवी हमारा ओरिजिनल एनपीवी कितना आया था? ओरिजिनल एनपीवी कितना आया था भाई, कोई है बताने वाला?
सर एनपीवी आया था हमारा, किसी ने निकाला होगा, मैं खुद भूल गया एनपीवी कितना आया था। सब चले गए क्या, सो गए हैं, मुझे बताओ एनपीवी कितना आया था? ओरिजिनल 50595, 50595, 50585। Thank you, thank you. और प्रेजेंट वैल्यू मतलब सर 45,000 इंटू 3.791, 45,000 इंटू 3.791। सर टाइम पास क्यों कर रहे हो सर, आप वही तो लिख रहे हो टोटली। यस मैं वही लिख रहा हूँ। तो देख लेते 45,000 इंटू 3.791 और 50595 डिवाइडेड बाय एमआरसी इक्वल टू आंसर उतना ही आएगा 29.66 परसेंटेज, 29.66%। सर इस फॉर्मूले को नोट कर लो, ये बाकी सोचेंगे कि इसका यूज कहाँ करना है, कैसे करना है। हालांकि ये फॉर्मूला नहीं है, जिन, जिन बच्चों का थोड़ा भी मैथ्स है या घर में थोड़ी भी प्रैक्टिस करोगे तो आप भी जानते हो ये सब कुछ मैं यहीं से उठाकर लिख रहा हूं और कुछ भी स्पेशल नहीं किया। ठीक है, मेन मुद्दे की बात ये है भाई, ये सब फॉर्मूले वॉर्मूले सब अपने अपनी जगह रह जाएंगे, ये काम भी नहीं आएगा। मुद्दे की बात यह है कि जिसका निकालना उसको आपको एक्स लेकर चलना पड़ेगा। ठीक, ठीक है सर। अब बस दो और बाकी है, काम खत्म करते हैं। सर कौन कौन सा बाकी है? एक बचा हुआ है लाइफ और एक बचा हुआ है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो अब किसकी बात करेंगे? अब बात करेंगे सेंसिटिविटी। एनुअल सीएफएटी हो गया हमारा, हमारा सीएफएटी के अलावा और क्या हो गया? सीएफएटी के अलावा सेल्स हो गए, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट हो गया। अब बात करते हैं लाइफ ऑफ प्रोजेक्ट। हाँ चलो बेटे लगा लो दिमाग, अब वक्त आ गया है। अब बस इतना बता दो कि अब लाइफ का सेंसिटिविटी कैसे निकालोगे। फिर से बोल रहा हूं, लाइफ अभी कितने साल है सर? अभी लाइफ है, प्रोजेक्ट की लाइफ है 5 साल। अभी प्रोजेक्ट का लाइफ है 5 साल।
लाइफ वाला में दिक्कत है सर, हाँ वही तो दिक्कत है, इसलिए तो मैंने छोड़ दिया है। मैं बस आपसे इतना बोल रहा हूं कि अब भी लाइफ है पांच साल, अगर बुरा से बुरा हुआ, अभी मेरा पांच साल में मेरा एनपीवी पॉजिटिव है, ध्यान से सुनोगे दिक्कत नहीं होगी। पांच साल में अगर प्रोजेक्ट पांच साल चलता है तो एनपीवी पॉजिटिव है, तो अगर कम भी है तो दिक्कत है क्या? दिक्कत नहीं है सर। तो कितना कम हो जाए तो भी चल जाएगा, एनपीवी जीरो आना चाहिए, एनपीवी जीरो आएगा तो भी चलेगा। हाँ, पर वो ईयर निकालोगे कैसे? सर एन्युटी फैक्ट 2.6667 इयर्स। यहां आपको हिट एंड ट्रायल मेथड से काम करना पड़ेगा। बहुत सारे तरीके, मैं दो तरीके हैं, दोनों तरीके से सिखाऊंगा। एक है हिट एंड ट्रायल मेथड। हाँ जी, कैलकुलेटर ट्रिक मैं बताऊंगा पक्का। पहले हिट एंड ट्रायल मेथड से काम करेंगे। Sir hit and trial method से क्या होता है, मैं आपसे कह रहा हूं कि अभी लाइफ कितनी है, पांच साल। अगर चार साल चलेगा तो क्या एनपीवी, अ, जीरो आ जाएगा? देखते हैं ना यार। इट मीन्स एज्यूम हमारा टारगेट मालूम है क्या है, हमारा टारगेट है एनपीवी जीरो लाना। अगर अभी पांच साल चल रहा है प्रोजेक्ट, पांच साल चल रहा है, तो क्या एनपीवी पॉजिटिव है? यस। तो प्रोजेक्ट अगर उससे कम चलेगा च-, तो एनपीवी नेगेटिव आ जाए या जीरो आ जाए, फिर हम इंटरपोलेशन कर लेंगे। हाँ सर, सी, हाँ आप इक्वेशन बना के करोगे, इक्वेशन बना के कैसे होगा? 2.67 आया है। चलो मैं दूसरे तरीके से assume life of project be 4 years. मेरा ये सोचना है कि अगर प्रोजेक्ट का लाइफ 4 साल हो जाता है और उस पर एनपीवी जीरो आता है, उस पर एनपीवी जीरो आता है, तो मैं कहूंगा हाँ जी 5 से वेल एंड गुड है, पर मैक्सिमम 4 साल उससे नीचे गया तो दिक्कत है, नेगेटिव नहीं आना चाहिए। तो मैं 4 साल में ट्रायल मार के देख रहा हूं कि एनपीवी जीरो आ भी रहा है कि नहीं आ रहा है। धीरे से बात समझ में आई है, मुझे बस आपका साथ चाहिए।
तो ठीक है सर, एनपीवी निकालते हैं एक बार। यस, हाँ, आईआरआर वाले तरीके से, हाँ उसी तरीके से मैं करवा रहा हूँ, आईआरआर वाले तरीके से कर सकते हो, बिल्कुल सही। इसको बोला जाता था फेक पेबैक पीरियड। खैर वो अभी मैं पेबैक पीरियड, अगर मैं कहूँ कि ये सर डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड निकालो, खत्म करो ना काम, बिल्कुल सही है। पहले पहले मैं दोनों तीनों तरीके समझा रहा हूं, मुझे बस आपका साथ चाहिए, मैं हर तरीका हर मेथड समझाऊंगा आपको। अच्छा सर एनपीवी निकल गया, अमित का कहना है। चलो मैं यहां लिख दूं कि एनपीवी कितना निकला सर, 45,000, चार साल का फैक्टर 10% के हिसाब से, one divided by one point one zero, एक दो तीन चार, three point one seven zero यहां लिख देता हूं भाई, नहीं तो बाद में पता ही नहीं लगेगा। Present value, present value annuity factor जो लिया था वो 10% के हिसाब से लिया था, और कितने साल का, 4 साल का, ये लिख दिया। ठीक है सर, माइनस वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, तो forty five thousand into three point one seven zero minus one lakh twenty thousand. Sir ये आ गया 22650। ओहो दिक्कत है, 22650 में काम नहीं हो रहा है। तो सर हम-, मुझे तो नेगेटिव चाहिए या जीरो चाहिए सर, तो क्या करें? तो अब हमको लाइफ कितना लेना पड़ेगा सर? अब हमको लाइफ लेना पड़ेगा इससे भी कम, 4 साल में भी पॉजिटिव है तो इससे भी कम लेना पड़ेगा हमको। फिर से एनपीवी निकालते हैं, 45,000 इंटू 3 साल लेते हैं, शायद 3 साल में हमारा जीरो आ जाए। One divide one point one zero, एक दो तीन, G T two point four eight seven minus one lakh twenty thousand, और ये आ गया पी वी ए एफ 10% 3 साल। सर ये आ गया नेगेटिव eight zero eight five, eight zero eight one three zero भी आया, ठीक। हे भगवान, ना तो 4 साल में 4 साल प्रोजेक्ट चलेगा तो पॉजिटिव आ रहा है, अगर 3 साल चलता है तो नेगेटिव आ रहा है। मतलब 3 साल से ज्यादा चलना चाहिए और 4 से कम चलना चाहिए। ये लैंग्वेज मैंने कहीं यूज किया था।
प्रोजेक्ट इतना चले कि एनपीवी जीरो आ जाए, या प्रोजेक्ट इतना चले कि जो पैसा लग रहा है वो पैसा रिकवर हो जाए। कुछ नाम था इसका, अगर मैं कहूं दूसरी लैंग्वेज में, सोच के बताना, आपको टाइम दे रहा हूं। ये शब्द मैंने पहले भी यूज किया है कि प्रोजेक्ट कम से कम इतना चलना चाहिए कि जितना हमारा इन्वेस्टमेंट लगा है वो रिकवर हो जाना चाहिए। अभी तो इसको खत्म करें। यस सर, करना क्या है, इंटरपोलेशन, ये तो आता है आपको। आप फॉर्मूला लगा लीजिए, मैं नॉर्मल जैसे करता हूं वैसे कर रहा हूं। कितना था लाइफ सर? लाइफ था चार साल, तो एनपीवी कितना आया था? Two two six five zero. और सर लाइफ चार साल, अगर लाइफ लिया तीन साल तो एनपीवी सर नेगेटिव आ गया, eight zero eight five negative आ गया। आईआरआर में भी ऐसा ही करते थे, ब्रेक इवन बोल दीजिए। ठीक है सर, जबकि मुझे एनपीवी क्या चाहिए? मुझे एनपीवी चाहिए जीरो। सर मुझे चाहिए जीरो, तो कितना चेंज करना पड़ेगा? आप फॉर्मूला लगा सकते हो सर। जैसे ही हमने लाइफ एक साल कम किया है, माइनस में है, तो डिफरेंस, और ये आ गया two two six five zero का डिफरेंस। ये आता है आप लोगों को, two two six five zero plus eight zero eight five, तो डिफरेंस है थ्री जीरो सेवन थ्री फाइव। ठीक, तो लाइफ निकाल ले। यस, चार साल चल रहा है, चार साल तो पॉजिटिव है तो माइनस करना पड़ेगा। एक साल में कितना सर? Three zero seven three five का चेंज, तो मुझे जो है two two six five zero ही तो डाउन करवाना, तो two two six five zero divided by three zero three seven, two two six five zero divided by three zero seven three five minus four, three point two six year.
हाँ जी, बस मुझे इतना बता दो, इंटरपोलेशन आपको आता है कि नहीं आता? आता ही होगा। 3.26 इयर्स। क्लास आज 9 बजे तक नहीं जाएगी, 8:30 तक ओवर कर दूंगा। एक बार सर राहुल का कहना, सर एक बार ये बताइए कि 20650 कहां से आया, मतलब 22650 कहां से आया? 22650 की बात कर रहे हो ना कि 22650 कहां से आया? हाँ वही पूछ रहे हो कि बेटे मैं ये कह रहा हूं कि यार ये है एनपीवी, तो ना ध्यान से ये कहां से आया मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये एक्चुअल में क्या है एनपीवी, एनपीवी तो मुझे जीरो लाना है ना यार। हाँ सर एनपीवी जीरो लाना है और 4 साल में एनपीवी पॉजिटिव है 22650, तो 22650 को मैं कितना कम करूं कि जीरो आ जाए, तो वो इन दोनों के बीच का मैंने डिफरेंस ही ले रखा है। हाँ इक्वेशन से कर सकते हैं, जिनको इक्वेशन आता है वो इक्वेशन से कर सकते हैं। मैं लॉजिक के साथ कर रहा हूँ, अ, मुझे ऐसा लग रहा है कि इंटरपोलेशन आपको आ सकता है, बाकी आप इक्वेशन से कर सकते हो, X one X two minus X one वाले इक्वेशन से। कैलकुलेटर ट्रिक के लिए थोड़ा सा रुको, थोड़ा सा रुको यार, मैं समझाऊंगा पक्का, ठीक है। अब बताओ, अब, अब काम की चीज, काम की चीज, टोटल मिलाकर कितने साल लाइफ थी? 5 साल, कोई दिक्कत नहीं, 5 साल में कोई दिक्कत नहीं। और अब कितना हो सकता है? मैक्सिमम 3.26 ईयर, और 3.26 ईयर से अगर कम चला गया लाइफ तो हम बर्बाद हो जाएंगे, हम प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर देंगे। तो परसेंटेज निकाल सकते हो, लेकिन इससे पहले एक बात और सुनो, एक बात और सुनो। बचपन में 34.8% तनिष्क सही है, पर मुझे ये बताओ क्या बचपन में आपने डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड सुना था?
इंटरपोलेशन के लिए मैं आपको अलग से बता दूंगा, ये माइनस इसलिए किया हूं क्योंकि ये चार से तीन जा रहा है। पहले अगर मैं थ्री ईयर उठा लेता तो मैं प्लस कर लेता, ये इसलिए मैंने इसको माइनस किया है और कुछ नहीं किया। चलो कोई बात नहीं, अभी इसको एक मिनट के लिए इंटरपोलेशन में समझाऊंगा, अच्छे से समझाऊंगा, मैं आपको फॉर्मूले के साथ भी समझा दूंगा। मैं यहां पे आ रहा हूं, प्लीज यहां पे आ जाओ। सबसे पहले मैं इसकी बात करूं, सर थ्री ईयर में प्लस करके कैसे होगा, तो थ्री ईयर में प्लस करके कैसे होगा वो भी मैं समझा दूंगा। पहले मैं, पहले मैं ये समझा दूं, फिर उसके बाद दीपक मैं उसके बाद समझा दूंगा, ठीक है। डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड निकालते थे, याद है डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड? हाँ सर याद है। हम क्या करते थे सर, हम यहाँ ईयर लिखते थे, ठीक है, और सर यहां हम लिखते थे प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सीएफएटी, और सर यहां लिखते थे क्यूमुलेटिव सीएफएटी, और हम ये देखते थे कि पैसा, आ, पैसा कितने ईयर्स में वसूल हो जाएगा, रिकवर हो जाएगा, पैसा लग कितना रहा है। सर पैसा जो लग रहा है, पैसा वो लग रहा है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। हाँ सर एक लाख बीस हजार रुपए लग रहा है। तो वो एक लाख बीस हजार कितने ईयर्स में वसूल होगा, कितने साल लाइफ है, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, ऐसे करते हुए चलते थे। पहले साल का सीएफएटी डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करेंगे, दस परसेंट से। तो पहले साल का सीएफएटी याद करो फोर्टी फाइव थाउजेंड है, divided by one point one zero equal to किया तो ये फोर्टी फाइव थाउजेंड ही है, हाँ। तो सर ये आ गया फोर जीरो नाइन जीरो नाइन, फिर इक्वल टू किया तो सर सेकेंड ईयर का सीएफएटी आया थ्री सेवन वन नाइन जीरो, फिर आया सर थ्री थ्री एट जीरो नाइन, फिर आया थ्री जीरो सेवन थ्री सिक्स। याद है? हाँ सर, ये फोर जीरो फोर कहां से आ रहा है ये आपको पता है। ये फोर्टी फाइव थाउजेंड फर्स्ट ईयर का मैंने फर्स्ट ईयर के फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, सेकंड ईयर फोर्टी फाइव थाउजेंड आएगा, सेकंड ईयर के फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, तो ये सब निकाला। सर पांचवें साल का क्यों नहीं लिखे? लो भाई लिख दिया पांचवें साल का भी। Forty five thousand divided by one point one zero, एक दो तीन चार पांच, और ये आ गया टू सेवन नाइन फोर वन। ठीक है सर, याद आ रहा है, याद आ रहा है। और मुझे रिकवर कितना करना, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रिकवर करने में कितना टाइम लगेगा, कितना ईयर लगेगा? तो सर पहले साल आ गया हमारा।
four zero nine zero nine, ठीक है, यस जी। अब सेकेंड ईयर जो four zero nine zero nine plus three seven one nine zero, तो सेकेंड ईयर आ गया हमारा टोटल मिलाकर सेवन एट जीरो नाइन नाइन, ठीक, ठीक है सर। फिर आ गया plus three three eight zero nine, तो सर ये आ गया one lakh eleven nine zero eight. Sir चौथे साल चले क्या? चलो प्लस थ्री जीरो, जरूरत ही नहीं है सर, जरूरत ही नहीं है आगे जाने की। कम से कम कितना साल लगेगा? तीन साल तो लगेगा लगेगा। प्लस हमें और कितना चाहिए? हमें चाहिए एक लाख बीस हजार, तो एक साल में कितना आ रहा है? एक लाख बीस हजार minus one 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 nine zero eight. Sir हमें आ रहा है टू सेवन नहीं three zero seven three six into हमें चाहिए कितना? Eight zero nine two. Eight zero nine two कहाँ से आया आपको पता है? तो सर ये आ गया थ्री पॉइंट टू सिक्स ईयर्स। ऐसा नहीं है कि आप पहली बार निकाल रहे हो, ये डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड आप ना जाने कितनी बार निकाला। कहने का मतलब क्या है सर? सर थक गए आज तो। हाँ मैं जानता हूं आज तो थकोगे ही, बस इसके बाद कुछ नहीं है। इसके बाद और एक पॉइंट बचा है वो खत्म करेंगे, एग्जाम्पल खत्म हुआ, सेंसिटिविटी डिस्कस हुआ, क्वेश्चन कल कर लेंगे। तो दो तरीके हैं, दोनों का मीनिंग वही है भाई, इसका भी मीनिंग वही है कि पैसा कितने साल में रिकवर हो जाएगा, और सर इसका मजा, इसका मतलब, इसका मतलब भी वही है। ठीक है सर, आप ऐसे भी कर सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो, आईसीएआई दोनों तरीके से करता, अब आपकी मर्जी। एक्चुअल में कुछ नहीं है, एक्चुअल में लाइफ का मतलब डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड है। ठीक है सर, अब परसेंटेज की बात करें क्या? यस सर, तो मैंने दो तरीके सिखाए हैं आपको। अब परसेंटेज की बात करते हैं, चेंज इन लाइफ टोटल कितना साल है सर? टोटल है पांच साल। कितने साल? थ्री पॉइंट टू सिक्स ईयर तक अगर कम भी चली लाइफ तो भी समस्या नहीं है। Divided by, divided by, divide किससे करूं भाई? सर डिवाइड करें फाइव इयर्स से।
और इंटू कर दो हंड्रेड, तो सेंसिटिविटी नहीं आ जाए। चेंज इन लाइफ नहीं, सेंसिटिविटी इन लाइफ लिखो तो ज्यादा अच्छा। सेंसिटिविटी इन लाइफ परसेंटेज बोलो, percentage sir five minus three point two six divided by five into hundred, answer आ गया सर thirty four point eight percent. Thank God, इसमें तो बहुत ज्यादा टाइम लग गया। हाँ है ना यार, और यही आने वाला है अभी, कल जो क्वेश्चंस बनाएँगे ना उसमें यही सारी चीजें आएगी। बस भाई अब एक काम और कर लेते हैं, हमारा टेंशन खत्म हो जाएगा। अब बच क्या गया सर, खत्म करो क्वेश्चन को। हाँ जी खत्म ही कर रहे हैं, बस एक बार देखे क्या बचा हुआ है। तो साहब कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट हो गया, सीएफएटी हो गया, लाइफ हो गया, अब बचा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल दस परसेंट। सोचे सर दस परसेंट पे एनपीवी पॉजिटिव है कि हाँ, अगर ग्यारह हुआ तो भी चलेगा, बस मेरा एनपीवी जीरो नेगेटिव नहीं आना चाहिए, जीरो आएगा तो भी चलेगा। इट मीन्स ऐसा रेट ढूँढने की कोशिश करेंगे मैं कितना सहन कर सकता हूं, मतलब दस से ज्यादा होगा तो चलेगा, पर कितना, ताकि एनपीवी जीरो आ जाए। अच्छा सर हमें केई मतलब, अ, इंटरपोलेशन से ही होगा, हाँ, पर हमें इसके लिए भी trial and error method, it means क्या हमको आईआरआर निकालना है? एग्जैक्टली बिल्कुल सही बोले, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न निकालना। आईआरआर क्या होता था सर? आईआरआर वो रेट है जिसपे एनपीवी जीरो आ जाए, यही तो था ना यार। चलो तो सर टाइम पास मत करो, फटाफट से आईआरआर निकालते काम खत्म करते। कितने परसेंट से सोचेंगे तो पॉइंट नंबर क्या है, पॉइंट नंबर फोर सेंसिटिविटी निकाल रहे हैं। In cost of capital. PVCI is equal to PVCO, NPV is equal to zero, PI is equal to one. तो इसके लिए हमको क्या करना है, हमें निकालना पड़ेगा आईआरआर, हमें निकालना है Discounting rate at which NPV is equal to zero. Nishant का आंसर है सर ट्वेंटी परसेंट से ऊपर जा रहा है, क्या बात कर रहे हो। देख लेते हैं बाकी बच्चों, एक चीज तो हमको मालूम है, दस परसेंट का तो हमारा ऑलरेडी निकला हुआ है। हाँ सर, दस परसेंट का कितना निकला हुआ ऑलरेडी, कितना था यार वो, वो भूल जाता हूँ, फाइव जीरो कुछ था शायद, ये भगवान किधर गया, five zero five nine five, five zero five nine five. दस परसेंट पे तो ऑलरेडी एनपीवी निकाल चुके हैं हम, और एनपीवी निकाल चुके हैं फाइव जीरो फाइव नाइन फाइव। अगर अब मुझे रेट लेना है तो रेट इससे ज्यादा ही आएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं। हाँ, अब रेट इससे ज्यादा ही आएगा। चलो उठाओ कैलकुलेटर। मैं जानता हूं कि रेट में बहुत दिक्कत होने वाली है। सर रेट कितना ले बताओ। चलो आपको बता, गैप कितने कितने का होना चाहिए। सर गैप वैसे तो फाइव फाइव परसेंट का होना चाहिए, पर एनपीवी बहुत ज्यादा है एक्चुअल में, एनपीवी बहुत ज्यादा है, तो एक रेट ले लेते हैं ट्वेंटी परसेंट का तो ले ही लेते हैं शायद। और भगवान से प्रार्थना, मैं लिख बना नहीं रहा हूं, मुझे बनाना नहीं है, ये एक्चुअली एग्जाम्पल है, क्वेश्चन में प्रॉपर होगा। सर पच्चीस परसेंट से भी ज्यादा आ गया। निशांत कुछ ज्यादा देख लो, कहीं गड़बड़ तो नहीं कर रहा हूं। वैसे पांच परसेंट का गैप होना चाहिए, पर मैं ट्वेंटी परसेंट पे देख लेता हूं कि एनपीवी जीरो आ जाए, भगवान की कृपा से एनपीवी जीरो आ जाए। चलो सर फोर्टी फाइव थाउजेंड ना, yes, one divided by one point two zero, एक दो तीन चार पांच GT minus one lakh twenty thousand. Negative आ गया क्या? One divided by one point two zero, एक दो तीन चार पांच GT into forty five thousand minus one lakh twenty thousand. ओहो सर ये तो पॉजिटिव आ रहा है, one four five seven seven, बात नहीं बनेगी, बात नहीं बनेगी। अंश का कहना है सर हम थर्टी परसेंट तक पहुंच गए, गुड। अब मैं और आगे चलता हूं, मैं ट्वेंटी फाइव परसेंट, शायद अंश आपसे कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई होगी, एक बार मैं भी देख लूं ट्वेंटी फाइव परसेंट से, यस सर देख लीजिए, one divide one point two five, एक दो तीन चार पांच G T minus one lakh twenty thousand, one divide one point two five, एक दो तीन चार पांच G T into forty five thousand. ओहो अभी भी आ रहा है वन जीरो वन एट।
वन जीरो वन एट। बताओ क्या करे, क्या दिल कर रहा है आपका? सीधा थर्टी परसेंट ले लूं? बताओ ना यार, देखो ना यार, अब यहां थोड़ा सा तो लॉजिक कॉमन सेंस लगा सकते हो। जैसे बीस परसेंट पे था one four five seven seven, twenty five पे पहुंचा तो देखो लगभग वन जीरो वन एट आ गया। तो अब सोचो अगर मैं फाइव बढ़ाता हूं तो यार बहुत ही ज्यादा आ, आ जाएगा, तो कुछ थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। सर कितना बढ़ाते हैं? सर ट्वेंटी एट परसेंट कर लेते हैं, ट्वेंटी एट परसेंट। सर हमारा ट्वेंटी सेवन परसेंट मन कर रहा, आप वैसे भी कर, किसी का ट्वेंटी सिक्स कर रहा, आप वैसे भी कर सकते हो, सबका आंसर एक जैसे ही आएगा। ठीक सर, थर्टी परसेंट पे क्या दिक्कत है? थर्टी परसेंट पे मुझे कोई दिक्कत नहीं, सबका आंसर एक जैसा ही आएगा। One divide one point two eight, एक दो तीन चार पांच, G T into forty five thousand minus one lakh twenty thousand, और ये नेगेटिव आ गया सिक्स जीरो सिक्स जीरो। ठीक है, ठीक है, इंटरपोलेशन कर लेते हैं, आप फॉर्मूला उठाकर कर लीजिए, मैं सीधा कर रहा हूं। ट्वेंटी फाइव परसेंट पर वन जीरो वन एट और ट्वेंटी एट परसेंट पर माइनस में सिक्स जीरो सिक्स जीरो, और मुझे चाहिए एन पी वी जीरो, तो यहाँ चेंज हो रहा है वन जीरो, यहाँ कितने का है तीन परसेंट का, यहाँ डिफरेंस कितने का सर one zero one eight plus six zero six zero, तो यहाँ आंसर आ रहा है सेवन जीरो सेवन एट, तो पक्का रेट आ गया। या फिर इसको मैं नाम आईआरआर नाम नहीं दे रहा हूं, मैं नाम दे रहा हूं सेंसिटिविटी। नहीं सर अभी सेंसिटिविटी नहीं निकलेगा, अभी तो आईआरआर ही निकलेगा। Twenty five plus three divided by seven zero seven eight into one zero one eight, twenty five point four three answer आ रहा, three divided by seven zero seven eight into one zero one eight plus twenty five, twenty six point one five चल जाएगा। ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव आ रहा है, पता नहीं। Three divided by seven zero seven eight into one zero one eight plus twenty five, sorry.
25.43 परसेंटेज। ठीक, सही है, सही है, सही है, ईशा, तनिष्क सभी का सही। ठीक है सर, फाइनल काम कर रहा है। सेंसिटिविटी इट मींस, वैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना है, 10? नहीं, मेरे बोलने से नहीं चलेगा, जो सच है वो सच है। तो सुनो ध्यान से मेरी बात, मैं कर रहा हूं सेंसिटिविटी, अब सेंसिटिविटी कर रहे हैं, सेंसिटिविटी इन सीओसी, कोई फॉर्मूला नहीं है, सीधा लिख रहा है सर 25.43 माइनस 10, यस, डिवाइडेड बाय क्या आएगा सर, डिवाइडेड बाय 10, मतलब डिस्काउंटिंग रेट कितने परसेंटेज से बढ़ाया जा सकता है। सर ये तो बहुत ज्यादा आ रहा, आ जाने तो डरने वाली बात नहीं है। 25.43 माइनस 10 डिवाइडेड बाय 10 इंटू 100, सर ये तो आ गया 154.30 परसेंटेज। आ जाने दो भाई, कोई समस्या नहीं, इसलिए डर मत जाना कि यार इतना कैसे आ गया, बढ़ सकता है, हमको सस्ते में पैसा मिल गया था। ठीक है, फाइनल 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 करते हैं। नहीं गलत नहीं होगा, एक्चुअल में बच्चों का ये कहना है कि सर अगर हम सीधा 10% ले ले, इंटरपोलेशन जो कर रहे हैं 10% ले लेते हैं और उसके बाद 30% ले लेते हैं, तो दिक्कत क्या है, वेरिएशन आएगा। मैंने कहा ना थोड़ा सा वेरिएशन आएगा। एक्चुअली आईसीएआई का आईआरआर के मामले में रूल्स ये है, सुनोगे ध्यान से, कि जो एग्जैक्ट आंसर है, अगर यार एग्जैक्ट आंसर है 25.60%, एक्यूरेट आंसर यही है जो आईसीएआई के हिसाब से है, पर हिट एंड ट्रायल मेथड है, तो बोले ऐसा है कि एक्यूरेट किसी का आएगा नहीं, आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो उनका ये कहना है कि आप इसमें अगर किसी बच्चे का 0.25% वेरिएशन कर सकते, चेंज पॉसिबल है। इट मींस किसी बच्चे का 25.6 प्लस 0.25, अगर आपका आंसर 25.85% आ रहा है तो भी समस्या नहीं है, ये 25.6 माइनस 0.25, और किसी बच्चे का आंसर आ रहा है 25.35, कोई या इसके बीच में भी आ रहा तो कोई एक लिमिट दे दिया रेंज, बात समझना।
ईशा, वो मैं डिस्कस करूँगा कि एग्जाम में कौन से अप्रोच से हमें चलना है, क्योंकि दो अप्रोच मैंने अभी करवाए। हाँ, करीब लेके जाने का मतलब बस मैं ये कह रहा हूं कि जितना पास में लोगे दो फैक्ट दो रेट उतना अच्छा, और पांच परसेंट में हमारा पांच परसेंट का गैप है तो हमारा चल जाता है। ठीक है, अभी अभी सुनो, अभी यार बात पूरी नहीं हुई है, बात पूरी करेंगे उसके बाद हम सारा काम करेंगे। चलो सर, तो सर क्या निकला था अब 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 काम की चीज। हाँ, एक तो सर हमने सेंसिटिविटी निकाला था, किसमें निकाला था सेंसिटिविटी? कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में। यहां लिख लूं कि यार एक जगह, यस सर, एक जगह कहीं लिख लेते हैं तो हमको ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो सर कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में जब सेंसिटिविटी निकाला तो कितना आया था? 42.16 परसेंटेज। ठीक, फिर सर हमने सीएफएटी में भी सेंसिटिविटी निकाला, और सीएफएटी में सेंसिटिविटी कितना आया था सर? सीएफएटी में सेंसिटिविटी, ओहो ये तो बहुत आगे निकल गया। सीएफएटी में 29.66 परसेंट, 29.66 परसेंटेज। ठीक है, दूसरी अप्रोच की मैं बात कर रहा हूं सर। उसके बाद हमने लाइफ में सेंसिटिविटी निकाला, यस, और लाइफ में कितना आया था सर? लाइफ में आया था हमारा 34.8, 34.8 परसेंट। और फिर कॉस्ट ऑफ कैपिटल में भी निकाला, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल में आया 25 नहीं 154.30 परसेंट। हाँ जी, आंसर चाहिए। इट मीन्स अब आखिरी बात करने जा रहा हूं क्लास खत्म करने से पहले, बस दिल मत तोड़ना, अब कुछ पूछने जा रहा हूं। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट को मैं कितना कितना एक्सेप्टेबल है, बढ़ जाएगा तो भी चलेगा, 42% बढ़ेगा तो भी चल जाएगा, सीएफएटी गिरेगा तो भी चलेगा, लाइफ कम होगी तो भी चलेगी, कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो यार वो तो मैं एक्सेप्ट करने को तैयार हूं। हाँ वाह यार।
मैंने तो पूछा भी नहीं और बच्चों ने जवाब दे दिया कि सर क्या, मैंने तो ये कहा, कहा पूछा आपसे कि बताओ कौन सा क्रिटिकल फैक्टर है, लेकिन बच्चे कितने समझदार हैं, अब तो मेरे दिल की बात समझने लगे। वाह, बिल्कुल सही बोले। मैं यही पूछना चाहता था कि कौन सा क्रिटिकल फैक्टर है, पर बच्चों ने मेरी बात सुना ही नहीं और बोलते सर हम बता रहे हैं ना सीएफएटी। वाह, मजा आ गया। तो आंसर है सीएफएटी, क्रिटिकल फैक्टर सीएफएटी, इसमें ज्यादा चेंज नहीं किया जा सकता, इसमें ज्यादा चेंज नहीं किया जा सकता, बस इतना याद रखना, जिसमें ज्यादा चेंज नहीं किया जा सकता। हाँ, मैं यही पूछने वाला था विनय, पर बच्चों को पता नहीं कैसे पहले से पता लग गया कि मैं यही पूछने वाला था। सीएफएटी बर्दाश्त के बाहर है, ठीक है। लिस्ट क्रिटिकल सीओसी, सीओसी मतलब बस सर 10% क्या छोड़ो, 15 क्या 20 क्या, कोई अगर हम 25 पर भी उधार दे देना तो हम पैसा उठाने को तैयार है और लगाने को तैयार है। बिल्कुल सही आशीष, सही बोल रहा है। लिस्ट क्रिटिकल है सीओसी। चलो तो कंक्लूड कर रहा हूं क्लास को, बस मेरी बात सुनोगे ध्यान से। आज जो पढ़ा सब, सब इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ी। सेंसिटिविटी एनालिसिस की दो अप्रोच पढ़ा। एक में हम क्या करते थे सर, एक में हम चेंज करते थे एडवर्स, ठीक है, और दूसरे में हम इस तरह से जुगाड़ लगाते थे कि यार एनपीवी जीरो आएगा तो भी चलेगा। अब एग्जाम में प्रॉब्लम यह है कि एग्जाम में आपको बताएगा ही नहीं कि कौन सी अप्रोच से करना है, अप्रोच नंबर वन से करना है कि अप्रोच नंबर टू से करना है। और अगर आपको एग्जाम में कुछ ना बताए, एग्जाम में कुछ ना बताए और मैं आपसे बोलूं आप आजाद हो, आप जैसे चाहो वैसे कर सकते हो, दोनों अप्रोच में से अप्रोच नंबर वन जो पहले करवाए, अप्रोच नंबर टू, दोनों में से कौन सी अप्रोच से करना चाहोगे? चेंज 10-10% चेंज करके कर दे या फिर एनपीवी मार्जिन ऑफ सेफ्टी एमओएस वाला, कौन सा अप्रोच ज्यादा इजी लगा हमको दोनों अप्रोच की अपेक्षा, अप्रोच वन या अप्रोच टू? बच्चों का कहना है कि सर अप्रोच वन ज्यादा इजी है सर, उसमें ज्यादा झंझट नहीं है, और अप्रोच टू में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। यस, और आईसीएआई कहता है कि बच्चों आप परेशान मत हो, आपको अगर मैं कुछ नहीं बताता हूं, सुनना ध्यान से, आईसीएआई हमको कह क्या रहा है, बोले आप मत होइए परेशान, अगर हम आपको कुछ बताते नहीं हैं तो आपकी जो मर्जी जिस अप्रोच से करना है कर सकते हैं।
देखा इंस्टीट्यूट कितना अच्छा है, हमारी फीलिंग समझता है। बोले आप आजाद हो, जिस अप्रोच से करना चाहो कर सकते हो। इट मीन्स सर इंस्टीट्यूट की किताबों में दो आंसर है, यस दो आंसर है अगर अप्रोच नहीं बताया है तो। और सर अगर अप्रोच बताएगा तो कैसे बताएगा वो कल डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अप्रोच टू टाइम कंज्यूमिंग है, अंश सही बोल रहे हो आप, लेकिन अंश अगर लिख देगा कि यार अप्रोच आपको ऐसी यूज करना जिसपे एनपीवी जीरो हो, तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते, फिर तो करना ही पड़ेगा। खैर क्वेश्चन में क्या लिखा रहेगा क्या नहीं रहेगा वो कल डिस्कशन करूंगा मैं, कल क्वेश्चंस बनाएंगे। सेंसिटिविटी एनालिसिस पे मैंने कुछ लिखवाया नहीं हूं अभी, और अभी आज लिखवाने वाला नहीं हूं। कल सेंसिटिविटी एनालिसिस पे एक भी शब्द नहीं लिखवाया हूं, एक ही एग्जाम्पल चल रहा है, दो क्लासेस से एक ही एग्जाम्पल चल रहा था और आज खत्म हुआ। हाँ क्लास के बाद कॉल करोगे अगर आपको कॉल करना क्लास के बाद, ठीक है। आ, अब मैं आपसे बस बोल रहा हूं कि सेंसिटिविटी एनालिसिस में अभी तक मैंने कुछ लिखवाया नहीं, कल क्लास स्टार्ट होगी तो स्टार्ट होते ही सबसे पहला काम ये होगा कि हम लोग सेंसिटिविटी एनालिसिस के विषय में थियोरी लिखेंगे क्योंकि एग्जाम में आता है। यस सर, और उसके बाद क्वेश्चंस बनाएंगे। तो थैंक यू सो मच। मुझे उम्मीद नहीं थी आप लोगों से कि आप क्लास अटेंड करोगे, मुझे पता नहीं, मैं वैसे मैंने आपके साथ अच्छा नहीं किया, मुझे आज छुट्टी रखनी चाहिए थी आप लोगों के लिए, पर मेरी बीच में सैटरडे क्लास नहीं हुई थी और मैं क्लास थोड़ा सा स्लो इसलिए भी चल रहा था क्योंकि बुक्स भी नहीं पहुंची है बच्चों के, तो और बुक्स पहुंच जाएगी, मैंने आपको कल बताया कि क्या इश्यू आ गया था, ठीक है। Good night Vinay, thank you so much, आप लोगों ने क्लास अटेंड किया, अनएक्सपेक्टेड था। Thank you so much, thank you, good night sir, good night.